Hello my dear friends, दुरण बार, सब्जेक्ट इंग्लीश, सेक्षन सीनो टोपिक अपड़े मित्रो, आजे अपड़े सेक्षन सीना टोपिक, प्रूज, पेरेग्राफ्स फॉर कॉम्प्रियेंशन नो स्टड़ी करीशू। मित्रो, आपड़े आगड ग्रामर ना किटलाक टोपिक्स नो स्टड़ी करेलो, किटलाक ने, पन आपड़े गईश क्येके मुटा भाग ना टोपिक्स नी चर्चा करीचे, त्यार बाद इंफोर्मेशन ट्रांस्पर, तेमाज न्यूस क्लिपिंग विशे पन आपड़े बनी चुक्या छे, हवे आजनों आपड़ो आजे टोपिक छे, जेने आपड़े अंसीन पेरेग्राफ कई शकी, अथ्वा सप्लिमेंटरी बुक ना पाठमा थी या पुछाई शके, तो मित्रो, अंसीन पेरेग्राफ अथ्वा प्रोज पेरेग्राफ और कॉम्प्रियेंशन के आपड़े रिते पुछा से, तेनी आपड़े आजे चर्चा करीशूं, आपड़े एक पेरेग्राफ अफ़ा मा आवशे, यू विल बी गिवन वन पेरेग्राफ, बीलो दे पेरेग्राफ, फाव क्वेस्चन्स आर गिवन, वाट यू है तो दो इस, यू है तो फाइंड आ ये कोई पेरेग्राफ हापे हो असे, ये पेरेग्राफ मा थी सवाल ना जवाब शोधवा ना जे, तो मित्रों क्यारे शोधी शक्की है, कि जयारे आपड़े पेरेग्राफ मा खबर पड़े त्यारे, तो पेरेग्राफ ने आपड़े जहां सुधी खबर ना पड़े त्यह इतली वधारे प्रेक्टिस करीशू ते टलो सारो जवाब अपड़े लखी शकीशू एटलो तो शोर छे के जवाब अंदर जापिवशू आपड़े इतली तकलीफ लिवानी छे के जवाबने आपड़े शुधवानों छे what you have to do is you have to find out the answer तो मित्रो आएक पेरेग्राफ छे यहनी आपड़े आजे चर्चा करीशू साथी पहला सूचे ना जुईए read the following paragraphs and answer the questions given below them मतला बाँ पेरेग्राफ वाँचो अने सवाल ना जवाब आ पेरेग्राफ मा थी शुधी अने लखो तो आजे आपड़े मित्रो बेके त्रोण पेरेग्राफ नी चर्चा करीशू त्यार बाद तमने प्रेक्टिस माटे थोड़ाग पेरेग्राफ आपीशू लेट सी दे फर्स पेरेग्राफ जस्ट आई रीड इट माचू चू जुओ और्फंट एट अवेरी यंग एज सलीम वाज ब्रोट अप बाईज मैटरनल अंकल और्फंट नो मतलब था जेने पूता ना माता पिता गुमावया चे ते ओ बाड़क तो और्फंट एट अवेर अप बाईज मैटरनल अंकल सलीम अली नीवाज चे ग्रेट बड लवर और्नितोलोजिस्ट केवाई पक्षी विद पक्षी शास्त्री तो सलीम अली ना बाड़पण विशे आपियो छे के सलीम नो ब्रोट अप उचेर तेना मैटरनल अंकल द्वारा करवामा आवयो मैटरन अप बाड़प तरीके सलीम अली ने खुबज मोंगी कई शकाए तेवी एर गन आपफामावी गिफ्ट तरीके यले आना मामा ये ने गिफ्ट मां एक मोंगी एर गन आपी एक दिवस आने जूयू एक दिवस आने जूयू के एक आज जे स्पेरो आने शूट करी हती शिकार करयो हतो तेने यल्लो थ्रोट हतो मतलब के पीडू गड़ा बाड़ी चकली हती एक आने जूट फूर जे खूरीज पूरा बाड़ी चकली हती जुटने बाड़ी चूरी आज जूटने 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 रोकी शकयो नहीं आने तेना आनकल पासे अप्रोच ये पहुँची गयो His uncle who was equally clueless took him to the Bombay Natural History Society येनु short form BNHS in the hope of finding an answer तेरा अंकल जे clueless हता clueless है तेले एमने पड़े मां भूँ ख्याल आवे हो नहीं तेहो तेने BHNS मां लई गया BNHS ये Bombay नी Natural History Society छे ते जवाब मेडवानी आशा थी तेने BNHS मां लई जाये छे तेर अनुररी सेक्रेटरी W.S. मिलाड अलसो तोल्ड हम अबाव ते वेराइटी आप स्पेरोज तेहा तेने अनुरररी सेक्रेटरी W.S. मिलाड तेने वीवीत प्रकार नी चकली स्पेरोज विसे जनावे शे ते दिवसे सली मली ये नक्की करिए के ते अर्नितो लोजिस्ट बन से तो मित्रों आवो एक पेरेग्राफ आपे वसे एक पेरेग्राफ नी नीचे क्विश्ण असे तेनों अंसर आपणे शोधी अने लखवाना तो जे प्रमाणे नों क्विश्ण होए मित्रों ते प्रमाणे आपने आंसर लखी शो अगर पेरेगरा प्रिजन्ट एंस मा होए तो आंसर पण आपने प्रिजन्ट एंस मा लखी अने पास्ट मा होए तो पास्ट मा For example, first question is By whom was Salimali brought up? Salimali नो उचेर कोना द्वारा करवा मा आवेओ तो मित्रो आपने आनो जवाब आपने लखी शक्किये छिए के Salimali नो उचेर देना अंकल द्वारा करवा मा आवेओ तो आपने आंसर लखी शक्किये Salimali was brought up By his maternal uncle Why? Shamaate Because Atha yes He was orphaned At a very young age कारण के देनो खुबज नानी उमर मा अनाध थाई गयो हातो Second Who created interest in Salimali for birds? Salimali नो birds मा कोणे interest क्रियेट करू? तो birds मा इंट्रेस कोणे क्रियेट करू? तो यहना uncle है आपने रखी शक्किये He is maternal uncle's gift Maternal uncle's gift Created Interest In Salimali for birds What was Salimali given as a present? Salimali ने present तरीके शूँ अप्पा मावी भूँ तो expensive air gun तो लखी शका है Salim was given An expensive Air gun As a present Present तरीके Expensive air gun अप्पा मा आवी जे प्रमाणे नो प्रश्टोवा मित्रो ते प्रमाणे नो जवाब लखाए Question number 4 Give a one word of substitute A person who studies birds मतलब आ शब्दनो substitute word आप्पानो समानार्थी शब्द तो ये वो व्यक्ति के जे पक्षियों नो अभ्यास करे पक्षियों ना अभ्यास करवा वाड़ा व्यक्ति ने Ornithologist कहवाए तो आपने जवाब लखी शक्के Ornithologist Who was the honorary secretary of BNHS BNHS ना honorary secretary कौना तो तो आपने कही शक्के W.S. Milad तो हुना पले सुपलखी शू W.S. Milad Was the honorary secretary of BNHS तो मित्रो आवी रिते पेरेग्राफ आपे होसे You will be given 5 questions You have to identify, you have to answer the questions from the paragraph तो पेरेग्राफ ने मित्रो जेम में समझावी तमने इरिते वाचवो पडशे समझवो पडशे तो तमें प्रोपर आणसर तेनों लखी शक्क्षू उदारन तरीके बीजो प्रश्न छे अवे बीजा प्रश्न मां सवाले ओ छे कि Who created interest in Salimali for birds Birds मां Salimali ने interest कोणे create करो तो आँ थोड़ो अटपटो प्रश्ना जे आम तो यहना मेटर नल अंकल नी गिफ्ट ना कारणे पन रस पड़े अने आपणे वीजो जवाब पर लखी शक्किए कि W.S. मिलाडे पन यहने interest क्रियेट करो तो बेजवाब साच आवी शक्किए तो हुना प्लेस उपा लखी शक्किए W.S. मिलाड क्रियेटेड इंट्रेस्ट इन सनी वनी फोर बर्ड्स तो मित्रो आवी रिते पेरेग्राफ असे क्यांक तमने कन्फ्यूजन पन थसे तो बन्ने माथी जवाब बन्ने माथी कोई पन एक लखो तो जवाब साचो बनी शक्का तो आ तमारो पेरेग्राफ छे अवी रिते पुछाशे अने अपड़े अंसीन पेरेग्राफ समझी अंतो सप्लिमेंटरी नोच छे पन सप्लिमेंटरी ने बूक आपड़े जाते वाँच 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 जो जो मित्रो जाते वाँची शु तो ये सिन बुक के वाँच चै पन नहीं वाँच वाँच वता अनसीन जे उठाई जर ए इटपेंड्स ओंद चिल्डरन बाड़क उपर डिपेंच आगए सप्लिमेंटरी पुरक वाँच अच विद्यार्थी ना एडिशनल रिडिंग Additional reading तमारा उपर depends. Let's see another paragraph. Mitra Biju paragraph जोई. After returning to India, Salim tried to get a job as an ornithologist. With the geologist survey of India. But was rejected since he did not have a MSU or PhD degree. भारत परत फर्यापची सली मली ए ornithologist नी job लेवानों प्रहत्न कर्यों. पण PhD यत्वा MSC नव होवाने कारणे तेना आ प्रपोजन ने reject करवा मावी. He decided to study further to acquire eligibility for the job. Job नी eligibility माटे मेडवा माटे तेने वधारे study करवानों नक्की कर्यों. सलीम वेंड टू जर्मनी एन कोट ट्रेंड अंडर प्रोफेसर स्ट्रेस में एन एकनोलेश्ट और्मिथोलोजिस्ट नी बर्बली. सलीम जर्मनी गया अने प्रोफेसर स्ट्रेस में ना तालीम हिठड तेमने और्मिथोलोजिस्ट नो ब्यास करवानों शरू करे. अब पेरेग्राफ हवे अटलोज पेरेग्राफ चे मिति अने पेरेग्राफ प्रमाणे ना त्रोण प्रश्णों ही आपया तो सपोज पहलो प्रश्ण चे पहला प्रश्ण चे पहला प्रश्ण चे जवाब आपड़े अमा ती शोधी अने लख्ये प्रश्ट चे वाई वस सलीम अली फेल टू गेट अ जोब इन जुओ लोजी सर्वे ओफ इंडिया सलीम अली फेल के हम जाएज़ कारण के एमनी पासे डिगरी नहाँ हती MSC के PhD नहीं डिगरी नहाँ हती तो आपड़े अंसलखी शक्ये सलीम अली Failed to get a job in geological survey geological survey in India because he did not have MSC और PhD डिगरी देखो आगण मित्रों पेरेग्राफ वाथ येना माथी लेवं लखाव छू तम्हें पेरेग्राफ वाथी जोई शक्षो he did not have MSC और PhD डिगरी where did सलीम गो तो get further study Salim further study माटे क्या गया तो जर्मनी गया तो आपड़े लखी शक्ये Salim went to Germany to get further study further study माटे जर्मनी गया find out the similar word of well-known well-known नो समानार्थी प्रख्याद नामचीन कई शक्षक तो आपेरेग्राफ माँ आपेँ छे acknowledged acknowledged नो मतलब well-known थाए तो आपेँ अनो मित्रो जवाब छे तो आरी ते आपड़े एप्रोच जद एग्जिस्ट मानसी नामनी एक वुमेन छे ते कोई मुजियम नी गिफ्ट शौप माँ परचेजिंग करवा माटे काउंटर उपर उभीरेज यहले कोई खरीदी करवा माटे काउंटर पासे उभी हती जया एक कपल ने ते बाहार जता जुएज एग्जिस्ट माँ तरफ आवता जुएज मांसी observed the couple carefully मांसी एक वज काडजी पुर्वा का कपलनू निरिक्षण करेज एजे कपलने जुएजे तेनू ये निरिक्षण करेज दे मेन आफ्टर पेइंग दे बिल पुल्ड आउट आउट वाइट स्टिक एड टैप्ड इस वे तुवर्स गेट मांसी ते दिवसे दीरज हिम्मत अने प्रेम मां थी काईक शिखेज तो आउट पेरेग्राफ आपे होसे मित्रों प्रश्ण पहलों छे वाट वाज मांसी डूइंग एड दा काउंटर काउंटर पासेस हूँ करी रही है तो आपने ये रखी शक्किये मांसी उढ है तो आपने दीरेट मांसी काईक भासे हूँ करी रही है। अट दे काउंटर, मानसी वस मेकिंग परचेस अट दे काउंटर, वट दिड मानसी लर्न देट डे, ते दिवसें मानसी शुशिकी, तो छेली लाइन छे, मानसी लर्न देट देघ के वड्योंबल देगे, झाप्र देट।cus देट, तो करेंटर, वसम्छी खराई देट बढद़। something about patience, courage and love third question how can you say that the man mentioned in the paragraph was blind the man after paying the bill pulled out a white stick and tapped his way towards the gate we can say that or I can say that the man was blind the man was blind as the man after paying the bill pulled out a white stick and tapped his way towards the gate let's see the next paragraph fourth paragraph paragraph number 4 to 4 paragraph after the surgery I was no longer the independent person as before I had to depend on others to assist me even the simplest task it was going to be a long tough road to recovery recovery and I knew I couldn't get through without a positive attitude gradually I could adjust to the changes in my life I began to realize that I didn't have to give up my old life completely I was able to produce work and art in a silence and solace of my mind means means I was able to control my mind I still had control of my mind church I like my body I was able to do my body I don't have to control not human I have to control that totally Lord then I have to look at the the Trails world There is a paragraph through the surgery and I have to find the work in a negative body तो आठलो आपनने आप एरेग्राप पदी ख्याल अभी क्यों होशा है। Question No.1 How did her life change after the surgery? तो आपने लखी शक्के After the surgery She Was No longer Independent Person As before She had to Depend On Others To Assist Her In Even The Simplest Task How did positive attitude help to face challenge in her life? Positive attitude के भी रिते आपने लाइफ ना चैलेंज ने फेस करवावा मदद करेश तो With the help of positive attitude आपने यह करेने लखी शक्के With the positive attitude When the operation Gradually Gradually She could adjust She could adjust To the challenge in her life To the Change in her life Or changes in her life She began to realize She began to realize that She began to realize that Her life Completely Completely And she focused Her energy On a favorite pastime Writing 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 Right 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 Mietro So Aवी रिते पूछाए तो आपने जवाब लखी शक्क आपने तमारों चोथो पेरेग्राफ हतो Mietro आपने चार पेरेग्राफ ने प्रेक्टिस करे अवे पाँचमा पेरेग्राफ चोईए पाँचमा पेरेग्राफ मा I got up at four in the morning and melted snow and brewed tea Mietro आपने चार पेरेग्राफ चोईए ते कोई का परवतारोहण विशे चे तो परवतारोहण चे ये सवारे चार वागे उठे चे अने हिमालाए परवत जे माउट Everest चे तेना उपर चडे चे तो सवारे चार वागे उठे चे melt snow बरप पिगाडे चे येन ब्रूड टी ब्रूड ले तैयार करू चा बनावे चे त्या तो पाणी होए नी Mount Everest चे बरफोदी 11 एलो परवत तो बरप पिगाड वो चा बनावे चे लेखक सवारे चार वागे वेली उठे चे बरप पिगाडे चे अने चा बनावे चे आफ्टर हे लाइक ब्रेकफास्ट ओफे फ्यू बिस्कीट अन हाफ अ स्लेब अब चोकलेट्स आई लेफ्ट माई टेंट अट एराउंड 5.30 एम थोड़ाक बिस्कीट अने चोकलेट नो अड़दो टुकडो नास्तो ब्रेकफास्ट करया पची ते लगबग सड़ा पांच चे तेनो टेंट छोड़ेज मतलाब माउंट आवरेश्ट माँ कोई टेंट माँ ते रह चे अने 5.30 नी आसपास ए टेंट छोड़ेज अंग दुरजी वस स्टेंडिंग आउटसाइड अंग दुरजी नामना एक गाइड हसे ते भार उबाता ते विजू कोई हत्तु नहीं अंग दुरजी वस गोईंग टुक्लाइम विधाउट ओक्सीजन ते ओक्सीजन वगर तेंट चड़ी शक्ताइड माउंट आवरेश्ट नी टोच्चुदी बट विकाज ओफ दिस फिट वूड गेट वेरी कूल पर तेना कारणे तेमना पग खुबत थीजी जवाना पर ये चड़ी शक्ताइड तो अटलो बहरेगरा मित्रो छे प्रश्टन नमबर एक छे वेन डिड राइटर गेट राइटर किटला वागे उठ्या तो यहाँ पीशे चार वागे सवारे वाट इडी टेक इन दे ब्रेकफास ब्रेकफास मसू ली दू तो फ्यू बिस्कीट से ने हाप स्लेब आप चोकलेट से ली था तो आपने मित्रो अंसर लगी शक्किये है the writer got up at the 4 in the morning and she took a few biscuits and half a slab of chocolates, half a slab of chocolates in the breakfast, ready? next one, who was waiting outside the tent, tent नी कोण रा जोई रह वादू, तो तो अंग दूर्जी, उना प्लेश उपलकेशु, अंग दूर्जी वस वेटिंग outside the tent, तो अंग दूर्जी वस वेटिंग outside the tent, तो मित्र आरी ते फ्रश्ट बूच्या, what happened to अंग दूर्जी if he climbed without oxygen, तो आपड़े जवाब लखी शक्किये, if अंग दूर्जी climbed without oxygen, पेला लखू पड़ से, इप वाड़ों प्रश्ट आगड लखाए, जवाब ही आपे उच्छे, his feet would get very cold, his feet would get very cold, तो मित्र आरी ते पाँच पेरेग्राफ नी आजे आपणे practice करी, आवी ते तमने पेरेग्राफ आपे आसे, और तमारे पेरेग्राफ वाची समझी, और त्यमां थी proper sentence मां अंसर लखवाना छे, जो लख्शो पूरा मारक वण से, आ पेरेग्राफ आ टोपिक खुबस शरण चे तो मित्रो आगण नाजी पेरेग्राफ चे लाट्टू थी ए वर्क बुक माँ पेरेग्राफ आपया चे यू विल गेट नंबर ओप पेरेग्राफ तमारे अनी प्रेक्टिस करवानी चे तेना जवाब भू तमने लखी अने मुखली पण आपीश तेनी तमारे चिंता करवानी जरू न थी पौन आपड़े पहला थोडिक जाते प्रेक्टिस करवी पण शे ओके सो स्टूदंस आई होप यू कन अंडरस्टेंड इट वेरी वेल तमने ख्याल आवी गई हो शे टोपिक मा पण खबर पड़ी गई हो शे तो नितरो आज जनो आटोपिक आई है आपने पुरो करिये छी वी विल मीट अगें वीथा न्यू टोपिक सी यू अगें बाई कर दो आई हो आई है